दोस्तों, आपकी फेवरेट शो Thoda Sa Baadal Thoda Sa Paani में आगे क्या हो रहा है, चलिए बात करते हैं क्या देख रहे हैं हम एपिसोड में। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Bollywood Spy. दोस्तों, एपिसोड में हम देखते हैं डॉक्टर अनुराग एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सर्जरी सक्सेसफुली कर लेते हैं और पूरा हॉस्पिटल उन्हें कॉन्ग्रेचुलेट करता है। वहां पर प्रियंका काजोल को पार्टी गिफ्ट में अनुराग और उसकी शादी का कार्ड देती है और वो देखकर काजोल बहुत इमोशनल हो जाती है और फिर उसकी और मिसअंडरस्टैंडिंग बढ़ती है। आगे दोस्तों, सारे न्यूज चैनल्स पर अनुराग और प्रियंका की शादी की खबर टेलीकास्ट हो जाती है और अनुराग को बहुत गुस्सा आ जाता है। आगे हम देखते हैं प्रियंका आ जाती है और अनुराग उसे कहता है, पार्टी में जो भी हुआ वो बस एक ड्रामा था और तुम भी जानती हो ये सब क्यों कर रहे थे हम, किसने प्रेस में ये खबर लीक की। आगे दोस्तों, वहां पर दीदा माँ आ जाती हैं और अनुराग को शादी का कार्ड दिखाती हैं और कहती हैं, तुम्हारी काजोल ने ही छपवाया है ये सब। दोस्तों, आगे प्रियंका की माँ और दीदा माँ अनुराग पर प्रियंका से शादी करने के लिए दबाव डालते हैं, पर अनुराग मना करता है और कहता है, काजोल ऐसा कर ही नहीं सकती, पर मैं वादा करता हूँ जिसने भी ये हरकत की है उसको मैं छोड़ूंगा नहीं। आगे दोस्तों, अनुराग काजोल को कॉल करता है पर काजोल फोन काट देती है। हम देखते हैं फिर काजोल को किसी आदमी का अनुराग के फोन से कॉल आता है और वो कहता है, ब्लास्ट हुआ है और मुझे ये फोन वहीं से मिला, इसलिए मैंने लिस्ट के पहले नंबर पर कॉल किया। आगे दोस्तों, काजोल बहुत घबरा जाती है और वो भागी भागी घर से निकलती है और एपिसोड खत्म हो जाता है। दोस्तों, क्या डॉक्टर अनुराग ठीक हैं या उनके साथ कोई हादसा हुआ है? क्या प्रियंका की चाल सबके सामने आएगी? आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए बॉलीवुड।